Hello friends, welcome to Ssc coaching center. दोस्तों आज के वीडियो में रीजनिंग का सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। उन संख्याओं का समूह चुनें जो निम्न के समान है, यानी कि एक समूह हमें दिया गया है, बिल्कुल इसी के समूह के जैसा इन चार ऑप्शन में से कौन सा समूह होगा वो पहचानना है। तो सबसे पहले तो हमें इसको ही पहचानना है कि ये समूह किस आधार पे है, ठीक है, इसमें क्या लॉजिक लग रहा है, इसको पहचान पाएंगे तभी तो उसके आधार पे हम दूसरा पहचानेंगे ऑप्शन में से। तो इसमें देखिए सबसे पहले चार है, बत्तीस है, चौसठ है। अगर मैं चार की बात करूं तो दो का स्क्वायर होता है, चौसठ की बात करूं आठ का स्क्वायर होता है, लेकिन बत्तीस तो किसी का भी स्क्वायर नहीं होता, यह बात आप अच्छे से जानते हैं। तो स्क्वायर वाला तरीका तो इसमें लग नहीं रहा है। फिर भी देखिए कोई और तरीका हो सकता है, मल्टीप्लाई वाला हो सकता है या कोई और भी हो सकता है। यहां पे अगर मैं बता दूं आपको कि ये मैंने इतना बता दिया, ये भी मैंने आपको बता दिया कि ये दो की पावर दो है, ये मैंने आपको बताया ना भाई दो की पावर दो है, और बत्तीस क्या होता है, दो की पावर पांच होता है, ठीक है, और ये क्या होता है, दो की पावर छह होता है। इतना आपको अगर मालूम है तो फिर इसमें से आप लॉजिक पता कर लोगे, कर लोगे कि नहीं, आप आसानी से पता कर लोगे। सेम लॉजिक, पहले पावर दो होनी चाहिए, फिर पावर पांच होनी चाहिए, फिर पावर छह होनी चाहिए। कहां पे लग रही है देखो, नौ की पावर दो बिल्कुल ठीक है, लेकिन नौ की पावर दो का मान नौ की पावर पांच होना चाहिए जो कि नहीं है, हटा दो इसको। तीन की पावर दो बिल्कुल ठीक, फिर तीन की पावर आएगी पांच, तीन की पावर पांच होती है दो सौ तैंतालीस, ये भी ठीक है भाई। तीन की पावर दो नौ, तीन की पावर पांच दो सौ तैंतालीस, फिर पावर छह, तीन की पावर छह का मान सात सौ उनतीस होता है, बिल्कुल ठीक भाई, ये सही जवाब हो गया मेरा। बी ऑप्शन क्या है, बिल्कुल सही जवाब है। देखिए नौ, दो सौ तैंतालीस और सात सौ उनतीस है। अगर आपको पावर की जानकारी नहीं है तो जानकारी रखो, ये तीन की पावर दो है, ये तीन की पावर पांच है और ये तीन की पावर छह है। बात क्लियर है, याद रखना इस बात को। ये लॉजिक, ये लॉजिक सेम है कि नहीं, पहले पावर दो था, फिर पांच था, फिर छह है, पहले पावर दो, फिर पांच, फिर छह हो गया। नीचे वाली संख्या देखो सभी में सेम है, दो है सभी में कॉमन, यहां सभी में तीन कॉमन है, लॉजिक हमारा मैच कर रहा है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, उसमें क्या होता है उसे देख लीजिए। अगला क्वेश्चन जो कि कोड भाषा से है, कोड में स्ट्रोक को इस तरीके से लिखा जाता है तो राइट को समान भाषा में कैसे लिखेंगे, यानी कि जिस भाषा में स्ट्रोक को ऐसे लिखा गया है उसी भाषा में ब्राइट को कैसे लिखा जाएगा। चलिए stroke S T R O K E यही तो है, इसको ये लिखा गया है, यानी कि क्या F L P S U T लिखा गया है।
अगर मैं यहां पे ध्यान से देखूं तो मुझे क्या नजर आएगा, एस कितने नंबर पे आता है भाई, 19 पे आता है, टी 20 पे आता है, आर 18 पे आता है, ओ 15 पे आता है, के 11 पे आता है, ई 5 पे आता है। इतना मुझे पता है ना। टी मुझे मालूम है 20 पे आता है, यू 21 पे आता है, एस 19 पे आता है, 16 पे आता है, 12 पे आता है, और ये मेरा आता है ई एफ 6 पे आता है। इतना मुझे पता है। अब मुझे जब इतना पता है तो मैं क्रॉस अंतर करूं, जैसे 19 है, ये मेरे पास 20 है, यानी कि 19 में एक जोड़ के 20 हो गया, ये 20 है, 20 से 21 हो गया, ये 18 है, 18 से 19 हो गया, ये 15 है, 15 से 16 हो गया, 11 है, 11 से 12 हो गया, ये 5 है, 5 से 6 हो गया। यानी कि इधर फर्स्ट से स्टार्ट कर रहे हैं, इधर लास्ट से स्टार्ट कर रहे हैं। समझ में आया ना? सेम लॉजिक लगेगा यहां पे, B R I G H T, इधर फर्स्ट से, इधर, इधर फर्स्ट से स्टार्ट करेंगे, इधर लास्ट से। 19 के बाद 20 होया, ये 2 है ना, तो 2 के बाद लास्ट में 3 होगा, और 3 पे कौन आता है भाई, 3 पे आता है सी। सी देखिए किस ऑप्शन में, स्टार्टिंग में सी सबसे पहले, सबसे पहले नहीं सबसे लास्ट, लास्ट में सी, एक ही ऑप्शन है, मुझे तो पहला दिखाई दे रहा, सवाल खत्म। ज्यादा समय क्यों लगाएंगे भाई, जब हमें आंसर एक ही अल्फाबेट से मिल गया फिर ज्यादा समय नहीं लगाना। चलिए अब देखते हैं अगला सवाल। अगला सवाल है, यदि पांच गुने दो गुने आठ गुने तीन बराबर तिरासी, एक गुने पांच गुने छह गुने सात बराबर सैंतीस, तो इसका मान क्या होगा? आपको अच्छे से पता है कि अगर मैं इन सभी का मल्टीप्लाई करूं तो तिरासी से ज्यादा होगा और इन सभी का मल्टीप्लाई करूंगा तो सैंतीस से ज्यादा होगा, लेकिन रीजनिंग में लॉजिक काम करता है, आपको अच्छे से पता है, तो किसी ना किसी लॉजिक के आधार पर यह तिरासी होगा। चलिए अगर मैं मल्टीप्लाई करूं पांच दूने का दस और दस का मल्टीप्लाई करूं आठ से तो अस्सी हो जाएगा, यहां तक हो गया अस्सी, और इस लास्ट वाले से मैं मल्टीप्लाई नहीं करता, लास्ट वाले को मैं जोड़ देता हूं, तो अस्सी में तीन जोड़ूंगा तिरासी मिल जाएगा मुझे ये वाला। सेम लॉजिक यहां लगाना है, एक का मल्टीप्लाई पांच से करूंगा पांच, पांच का मल्टीप्लाई छह से करूंगा तीस। जैसे लास्ट वाली संख्या को यहां जोड़ दिया था, बिल्कुल यहां पे भी लास्ट वाली संख्या को जोड़ेंगे, यानी कि सात को जोड़ देंगे, तीस में सात को जोड़ेंगे सैंतीस हो जाएगा, मुझे सैंतीस मिल गया। सेम लॉजिक लगेगा भाई, दो चौके आठ, आठ पंजे चालीस हो जाएगा, लास्ट वाली संख्या को जोड़ दो आठ को, अड़तालीस हो जाएगा। किधर है अड़तालीस? डी ऑप्शन में है, डी ऑप्शन है सही जवाब। अब देखेंगे अगला सवाल। अगला सवाल है, नंबर जोड़ी का चयन करें जिसमें दो नंबर उसी तरह से संबंधित हैं जैसे नीचे दी गई जोड़ी के दो नंबर हैं। एक जोड़ी के यहां पर दो नंबर हैं, ये किस प्रकार से संबंधित हैं एक दूसरे से, बिल्कुल उसी प्रकार से यहां ऑप्शन में से भी कोई एक ऑप्शन सही होगा। पैंतीस अनुपाते पांच, अब मैं क्या कर सकता हूं, पैंतीस अनुपात पांच में मुझे यह पता है कि इस पैंतीस में इस पांच से पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है, हो रहा है कि नहीं? पहली संख्या में दूसरी संख्या का पूरा पूरा डिवाइड हो रहा है। पहला ऑप्शन ले लेता हूं मैं, तिरसठ है, पहली संख्या में दूसरी संख्या का डिवाइड हो रहा है कि नहीं? सात निम तिरसठ पूरा पूरा हो रहा है। एक सौ पैंतीस में बारह से डिवाइड नहीं होगा, निन्यानवे में दस से डिवाइड नहीं होगा पूरा पूरा, सात से अड़तालीस में भी नहीं होगा। इसका मतलब पहला ही ऑप्शन हमारा सही जवाब हो जाएगा, बिल्कुल सही जवाब। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला सवाल है, नीचे दिए गए मान को सही बनाने के लिए निम्नलिखित में से किन दो संकेतों को आपस में बदलना चाहिए? यानी कि कोई दो संकेत बदलने पड़ेंगे जिससे कि मान सही आएगा। प्लस प्लस को बदलना है या माइनस डिवाइड को, प्लस गुने को या प्लस माइनस को। देखिए ये जो संकेत वाले सवाल है इसको अब चार ऑप्शन रहते हैं। अगर मान लो डी ऑप्शन में हमारा सही आंसर है, मैं ए करूंगा, बी करूंगा, सी करूंगा, जब डी पे पहुंचूंगा तो इसका मतलब इसमें तो बहुत समय खर्च हो जाएगा। कोई ऐसा तरीका पता लगना चाहिए जिससे कि हम डायरेक्टली आंसर तक पहुंचे। तो डायरेक्टली कैसे पहुंचेंगे? जिस ऑप्शन में डिवाइड वाला दे रखा है उसको पहले करना है सॉल्व। चारों ऑप्शन में देख लो डिवाइड किसमें, इसमें है डिवाइड बी में, तो इसको ही पहले सॉल्व करना है। अगर मान लो दो ऑप्शन ऐसे होते जिसमें डिवाइड दिया जाता, यहां तो चार में से केवल एक ही ऑप्शन में डिवाइड है। अगर मान लो दो ऑप्शन होते जिसमें डिवाइड दिया जाता तो जिसमें पहले डिवाइड है उसको सॉल्व करेंगे आप। यहां तो डिवाइड बाद में है, इसी को लेंगे क्योंकि एक ही ऑप्शन में। अगर दो डिवाइड वाले ऑप्शन हो और उसमें से पहले डिवाइड हो, पहले डिवाइड, तो उसको आपको पहले हल करना है, याद रखना। यहां पर तो एक में ही डिवाइड है, इसी को लेंगे, यानी कि माइनस और डिवाइड। चलो कर लो भाई, पंद्रह प्लस पांच, तो जहां माइनस है वहां क्या करोगे आप, डिवाइड ले लोगे दस गुने छह, और जहां डिवाइड है वहां माइनस ले लोगे। भाई जहां माइनस होगा वहां डिवाइड, जहां डिवाइड होगा वहां माइनस। अब देखो छह के बराबर आता है कि नहीं आता। चलिए पांच से कट जाएगा पंद्रह, कटाना क्यों है भाई, यहां हमें कटाना ही नहीं है, आपको पता नहीं है क्या हो रहा है। बोर्ड मास के अकॉर्डिंग पहले डिवाइड को सॉल्व करना है। बोर्ड मास को बहुत बच्चे भूल जाते हैं, यहां पे कटा देंगे, यहां से इधर कटा देंगे, नहीं, बोर्ड मास के अकॉर्डिंग, यानी कि पांच में डिवाइड करना है दस से, तो पंद्रह है प्लस है पांच है, पांच में डिवाइड करना है दस से, समझ में आया, गुने छह माइनस का बारह बराबर के छह आना चाहिए। यह है हमारा सवाल। अब इसको कटाएंगे, पांच एकम पांच कटेगा, पांच दूने का दस, ठीक है, तो पंद्रह प्लस एक बट्टे दो हो गया ये, गुने में छह माइनस का बारह बराबर छह। अब देखो इसको सॉल्व करके दो से कटा दूंगा मैं छह को तो तीन बार में कट जाएगा। अब पंद्रह में जोड़ देंगे तीन तो अठारह, और अठारह में से माइनस कर देंगे बारह तो छह आ गया। भाई पंद्रह प्लस तीन कितना हुआ अठारह, अठारह में से माइनस कर दो बारह तो छह आ जाएगा कि नहीं आ गया, हमारा सही हो गया। कैसे सही हुआ, जब हमने बी ऑप्शन के संकेतों को रखा तब सही हुआ। चलिए अब देखते हैं अगला प्रश्न।
अगला सवाल है, कितने त्रिभुज हैं? जो आकृति आपको दी गई है उसने इसमें पूछा है कि कितने त्रिभुज हैं। इस तरीके के प्रश्न को करने के मैंने पहले भी बहुत सारे वीडियो बनाए हैं। अब यहां पे आपको क्या करना होता है इन प्रश्नों के लिए, सबसे पहले ये बेस लाइन को आप देखते हैं, बेस लाइन पे कितने बनने। तो चलिए बेस लाइन पे मैं सबसे पहले वाली बेस लाइन ये इस पे देखता हूं कितने बनने। एक बन गया, दो बन गया, तीसरा ये बन गया, चौथा ये बन गया, पांचवा ये बन गया। कैसे बने गिनाता जाऊंगा मैं, जब तक गिना दूं ना तब तक पीछे नहीं हटना। एक ये बनना है, यहां से लेकर देखिए यहां तक एक बन गया त्रिभुज, दूसरा ये छोटा वाला, ठीक है, तीसरा ये पूरा बड़ा वाला यहां से यहां तक, ये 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 और ये तीसरा हो रहा ना, ये ये तीसरा हो गया। एक ये हो गया था, एक जैसा ही तीसरा है, दूसरा ये छोटा वाला, तीसरा ये छोटा वाला, चौथा ये छोटा वाला, कि पांच बन गए यहां पे। यहां तक कितने बन गए भाई? पांच। किसी को कोई दिक्कत नहीं, पांच बन गए ना यहां पे। अब पांच बनने के बाद देखो छह ये रहा, सात ये रहा, आठ ये रहा, यानी कि आठ हो गए यहां तक। सिंगल सिंगल गिने मैंने भी, ये आठ हो गए सिंगल सिंगल। अभी डबल जो बनेंगे उनको गिनाऊंगा, डबल वालों को। देखिए मैंने सिंगल सिंगल गिनाया, एक, ये छोटा वाला दो, ये तीसरा मैंने इधर ले लिया तीन, एक ये चार, एक ये पांच, एक ये छोटा वाला छह, एक ये सात और एक ये आठ, यहां तक आठ हो गए। अब देखो डबल मिला के कौन से बनना है, डबल। यहां से जाओ यहां पे एक हो गया, हो गया कि नहीं हो गया? यहां से गए थे हम, यहां पे एक हो गया। यहां से जाओ यहां पे एक ये हो गया दो, ठीक है दो हो गए ना। अब एक यहां से जाओ यहां पे तीन, तीन और हो गए, तीन हो गए नहीं हो गए। अब यहां पे देखो यहां से बनाओ, एक ये वाला हो गया, हो गया ना एक, एक ये वाला हो गया, दो हो गए, एक इनको मिला के हो गया तीन, और एक पूरे को मिला के हो गया चार। कितने हो गया? चार, यानी कि चार इसमें और जोड़ दो, आठ और तीन ग्यारह, ग्यारह में चार जोड़ दोगे पंद्रह, यानी कि पंद्रह त्रिभुज है भाई। डी ऑप्शन प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब। अब देखते हैं अगला प्रश्न। अगला सवाल है, संख्या का सही सेट चुने जो निम्न सेट के समान है। आठ, उनतीस और तीन। बहुत ही बढ़िया सवाल। अब यह प्रश्न मैं आपको होमवर्क के लिए दूंगा, क्योंकि भाई प्रश्न ऐसा है जिसमें आपको थोड़ी प्रैक्टिस की जरूरत पड़ेगी, दिमाग इस्तेमाल करने की जरूरत पड़ेगी। जो दिमाग में जंग लगा हुआ है वो भी छूटेगा। अगर आप कोशिश करते हो, कोई चीज है उस पर आप जोर लगाते हो, दिमाग लगाते हो, तो दिमाग चलता है। दिमाग का इस्तेमाल ही नहीं कर रहे हो आप तो दिमाग कहां से चलेगा।
एक सवाल ऐसा मिल जाए प्रैक्टिस के लिए तो इसके चक्कर में आप दस को सॉल्व कर दोगे, यानी कि दस तरीके दिमाग में आ जाएंगे, फिर भी आंसर नहीं आएगा, फिर और तरीके लगाओगे जिससे कि आपका दिमाग तरीके लगाने के लिए खुलेगा। जो लॉक हुआ है ना आपका दिमाग, वो खुलेगा तरीके इस्तेमाल करने के लिए। इसीलिए होमवर्क के लिए मैंने एक बढ़िया सा सवाल आपको निकाल के दिया है। अब आप मुझे इसका आंसर बताइए, ए बी सी डी में से कौन सा है। वीडियो पसंद आया है शेयर और लाइक कर देना भाई, इतना काम कर देना बस हमारे लिए। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।